हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो आज की वीडियो में हम लड़का या लड़की होने के लक्षण के ऊपर बात करने वाले हैं। वीडियो को पूरा देखिएगा दोस्तों, वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। आज की वीडियो में हम बताएंगे जो हमारे घर में बड़े बूढ़े बुजुर्ग लोग होते हैं वो बताते हैं इस बारे में। जब भी कोई महिला प्रेग्नेंट होती है तो उसके हाव भाव देख कर ही बड़े बूढ़े लोग जो हैं, ओल्ड वाइफ लोग जो हैं, वो बताती हैं कि इनका लड़का होगा या लड़की होगी, एक तरह से अंदाज़ा लगाती हैं, ठीक है। तो आप अगर अंदाज़ा लगाना साथ चाहते हैं, गेस करना चाहते हैं कि लड़का होगा हमारा या लड़की होगी, तो आप वीडियो को ज़रूर पूरा देखिएगा। आप इन टिप्स के ज़रिए शायद गेस्ट कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन हमारा लड़का या लड़की में भेदभाव करने का कोई इरादा नहीं है, बस यहाँ पे सिर्फ आपको गेस्ट करने के लिए बोला जा रहा है, ठीक है। हंड्रेड परसेंट विश्वास करने के लिए नहीं बोला जा रहा है, क्योंकि आ, हम ये नहीं कहेंगे कि आप हंड्रेड परसेंट इन चीज़ों पे विश्वास करिए। देखिए, अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो आपके मन में बहुत सारे सवाल तो चलते ही होंगे कि ये जो लक्षण बता बताए जाते हैं काफ़ी ज़्यादा चर्चित हैं लक्षण, वो क्या हंड्रेड परसेंट वर्क करते हैं या नहीं करते हैं। तो आपके जितने भी डाउट है ना, मैं इस वीडियो में क्लियर भी करूँगी, आपको कुछ उपाय भी बताऊँगी, ठीक है, और आपको ये भी बताऊँगी ये कहाँ तक वर्क करते हैं, ठीक है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। देखिए, सबसे पहला जो लक्षण है, काफ़ी महिलाएं जो हैं वो बोला करती हैं कि अगर हमें सपने में, ठीक है, सपने में अगर हमें कुछ ऐसे फ्रूट दिखते हैं जो कि लड़के को दर्शाते हैं, जैसे कि हो गया सेब हो गया, आम हो गया, केला हो गया, अनार है, ठीक है, ये जो इस तरह के फ्रूट्स होते हैं जो कि लड़के को दर्शाते हैं, तो ये अगर हम सपने में देख रहे हैं तो ऐसा माना जाता है कि होने वाला बेबी जो है वो लड़का होता है। लेकिन दोस्तों ये कहाँ तक ठीक है कहाँ तक नहीं, देखिए कुछ लोगों के साथ ये ठीक बैठा है इसलिए मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ, बट हंड्रेड परसेंट हर किसी के साथ ये ठीक बैठे ये मैं नहीं कह कहूँगी, ठीक है, क्योंकि ज़रूरी नहीं कि अगर आपने भी ऐसा सपना देखा है तो वो आपके साथ भी ठीक बैठे, ठीक है। मैं सिर्फ आपको गेस्ट करने के लिए बोल रही हूँ, ठीक है। चलिए अब बात कर लेते हैं दूसरे लक्षण के बारे में। दूसरा लक्षण है कि अगर आपका वेट बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, ठीक है, आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो ऐसा माना जाता है कि ऐसे में होने वाला जो बच्चा होता है वो आ, लड़का होता है। बट दोस्तों अब आपके मन में ये डाउट तो ज़रूर होगा कि ये सच में ऐसा होता है। तो देखिए, अगर आपका वज़न बढ़ रहा है, बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है वज़न, तो इसके और भी कुछ कारण हो सकते हैं। चलिए जान लेते हैं आखिर वो कौन-कौन से कारण हो सकते हैं। देखिए, सबसे पहला कारण तो ये भी हो सकता है कि हो सकता है आपके बच्चे की ग्रोथ अच्छी हो, विकास अच्छे से हो रहा हो, ठीक है, इस वजह से आपका वज़न बढ़ रहा हो।
और दूसरा कारण ये भी है कि अगर हो सकता है कि आप बाहर का खाना मतलब अनहेल्दी खाना बहुत ज़्यादा खाती हैं, जैसे कि बर्गर, चाउमीन, डोसा, मतलब जंक फूड बहुत ज़्यादा खाती हैं, तो इसकी वजह से भी आपका जो वेट है वो बहुत ज़्यादा बढ़ सकता है। बट दोस्तों अब यहाँ पे मैं आप लोग को एक बात बोलना चाहती हूँ, अगर आपका बहुत ज़्यादा वेट बढ़ रहा है ना तो आपको अपने वेट को कंट्रोल में करना है, ठीक है। आपको बाहर का बिल्कुल भी अनहेल्दी खाना नहीं खाना है, आपको हेल्दी खाना खाना है, क्योंकि अगर आप बाहर का खाना खाएंगी, ऐसे जंक फूड खाएंगी, ऑयली चीज़ें खाएंगी, बहुत ज़्यादा हेल्दी खाना नहीं खाएंगी, तो ऐसे में आपकी डिलीवरी, नॉर्मल डिलीवरी होने में भी दिक्कत होगी, ठीक है। अगर आपका वज़न बहुत ज़्यादा बढ़ेगा तो आपकी नॉर्मल डिलीवरी नहीं होगी दोस्तों, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए आप बात ये कर लेते हैं कि ये लक्षण जो दिखाई देते हैं क्या वो हंड्रेड परसेंट सही होते हैं। देखिए अब मैंने आपको शुरू में रीज़न बता दिया, ठीक है, कि ये रीज़न होते हैं, ठीक है। वैसे तो देखिए लड़का लड़की का कोई भी हंड्रेड परसेंट कोई भी लक्षण नहीं होता है, ठीक है, लेकिन कहने को सिर्फ आप गेस्ट कर सकते हैं, इन लक्षणों के थ्रू आप अंदाज़ा लगा सकते हैं, ठीक है, इसके अलावा और कुछ नहीं। काफ़ी जो ओल्ड वाइफ लोग होती हैं वो भी सिर्फ अंदाज़ा लगाती हैं, कुछ अंदाज़ा उनका ठीक निकल जाता है, कुछ गलत निकल जाता है। अब आप लोग कमेंट करके पूछेंगे कि मेरे साथ ऐसा हो रहा है तो क्या मेरा क्या होगा, बट देखिए मैं यही कहूँगी सबकी बॉडी अलग होती है, सबके हार्मोन्स अलग होते हैं, ये ज़रूरी नहीं अगर आपके साथ भी ये मैच कर रहा है तो आपका भी मतलब वही होगा, ठीक है। तो आप इस वीडियो को देख के कुछ भी गलत डिसीजन मत लीजिएगा, वीडियो सिर्फ गेस्ट करने के लिए बनाया गया है, आपको उस आपके उस तक को कम करने के लिए बनाया गया है। वीडियो अगर आपको बहुत ज़्यादा हेल्पफुल लगती है तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करिएगा और वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको इस तरह की pregnancy tips से रिलेटेड वीडियो मिलती रहें, ठीक है। तो चलिए मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक पे। Bye bye, take.